दोस्तों इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि G20 जो नागपूर में आयोजित किया गया था और यहाँ अरब से यानि कि ओमान जिन्हें जाना था जो अरब के डिप्लोमेट थे ओमान के डिप्लोमेट थे उन्हें ओमान जाना था लेकिन उनकी फ्लाइट छूट गई सवाल यह उठता है यह एक वी वी आईपी दाइरे में आते हैं इनके पीछे सिक्यूरिटी होती है और सारी चीजों को देखने के लिए करने के लिए यहां पे सिक्यूरिटी लगे हुए हैं लोग लगे हुए हैं लेकिन इसके बावजूद भी इनकी फ्लाइट शूट गई यह फ्लाइट दिल्ली जाना था और दिल्ली से इन्हें ओमान के लिए निकलना था लिखिन फ्लाइट शूटने के बाद दूसरी टिकेट की गई और जिसको ले करके ओमान के जो डिप्लोमेट हैं वो काफी चेंटी थे और फिलहाल उन्हें गेस्ट हाउस में रखा गया है अपर ईयरपूर्ट के पास भी सवाल यह उता है कि भारत से अपनी चैंट्री में जाएंगे हरो उमान में जब वहा शुक्राक्षा करेंगे बादचीत करेंगे तो क्या बताएंगे यहां कि security के बारे में क्या बताएंगी है कि वेवस्था के बारे में क्या सवाल वहां पर उठाएंगी यह भी बड़ा सवाल बना हुआ है कि इस तरीके से एक VVIP जो हमारे देश में एक guest के रूप में आते हैं VVIP सुरक्षे के दैरे में आते हैं security चारों तरफ उनके होती है उसके बाब जूद अगर उनकी flight मिस हो जाती है तो अपने आप में एक बड़ी खवर है सुरक्षा पर एक सवाल उठता है कि आखिर इस तरह की गलती किस प्रकार किन की गलतियों से होई होगी